आपका प्रेश्न है मैं त्राटक करता हूं 5-10 मिनिट वायम करता हूं शिव मंद्र और नाराण मंद्र को जाब हो सुभे शाम करता हूं लगवग 5-6 वर्ष हो है बस त्राटक अभी एक महिने पहले ही शुरू कियाता है मुझे कभी बहुत शांती एक आगता मैसुश होती है तो कभी सिर्द्द और क्रोध चिड़चड़ापन बेचैनी बढ़ जाती है मिल्चे समझ में नहीं आता क्या कर रहा है आप शिय्मंत्र करते हैं नाराण मंत्र करते हैं इसको जाब आप सुभर श्याम करते हैं और 5-6 वर्षों से आप इसी प्रक्रिया को कर रहे हैं, अब शिव मंतर आपने बिताया कर रहे हैं और नारान मंतर कर रहे हैं, तो सिर्फ शिव मंतर बताने से या नारान मंतर बताने से ये मुझे फता नहीं चलेगा कि आप कौन सा मंतर कर रहे हैं, लेकिन जब मिलेंगे इस वेवर करते हैं। मैं त्राटक रहता हूँ। आप 5-10 मिन त्राटक करते हैं। रणायम भी करते हैं 10 मिन जो आपको शांती और इकाजरता मेहसुस होती है। और कभी चड़चड़ा पन, कभी बेचैनी से हो जाती है। इसका मुव एकारण भीतर ही होता है। जब हम त्राटक करना शुरू करते हैं। त्राटक करने से पहले और बाद में कई सारे अनगंत विचारों के संख्या रहती है। जब हम किसी बिंदू के त्राटक करते हैं या मुवमत्ति की लौपे करते हैं। या किसी भी चीज पे त्राटक करते हैं। तुछ शुरु में हम विचारों की संख्या जब त्राटक कर रहे हैं, त्राटक से उठाने के लिए त्राटक ना करने के लिए प्रयासत रहते हैं ऐसे प्रयासत रहते है कि जैसे ही आप बैठना शुरू करेंगे, आपकी डश्टी का बिंदू, गोत्राटक का केंद्र ना होके, बार बार कभी दाएं जाएगा, कभी बाएं जाएगा, रुकेगा नहीं, और जब रुकेगा नहीं है, तो ये सीधा सीधा संकेत है, कि मन की गती कितनी ज्यादा है, मन का आँखों से बहुत गहरा संब्द है, जैसे जैसे मन भागना बंद करेगा, मन में विचारों की संख्या होना, धीरे-धीरे कम होना शुरू होनी वैसे वैसे आँखों की स्थिरता उस केंद्र पे, बिंदू पे बढ़ने लगेगी, और उसका समय भी बढ़ने लगेगा, लेकिन ये कुछ समय के लिए रहेगा, जैसे जैसे आप उस समय को बढ़ाएंगे, तराटक में बैठने के समय को जैसे जैसे आप बढ़ाएंगे, वैसे वैसे आपकी एकागरता का समय भी बलता रहेगा, जैसे जैसे बढ़ेगा, आपके मस्तरश में, आपके मन में विचारों की संख्या उतने उतने समय कम उतना आपका मन मस्तिश पे चित शांत रहां और जितनी देरों शांत रहां उतनी देर आपके मस्तिश पे ने आपके मन में शांती महसूस करी पिकागता महसूस करी क्योंकि अब विचार नहीं है विचारों से सम्मंदित विशाय वासनाई भी नहीं है अब सिर्फ आप और वो बिंदू है जिस पर तराटक किया जा रहा है ये पुछ समय के बाद ये स्थिति आती है किसी पर जल्दी आ जाएगी किसी पर तोगा समय लगे रहा है अब जल्दी स्थिति होने लगती है तो जब तक आप तराटक कर रहे हैं तब तक तो स्थिति बन नेले लेकिन दीने इस विधी को करना एक आदर बन जाता हु न है कि हम बैटने लगे हम करने लगे जितन एक गरम बैट है उतनी दिन विकाध हुए फिर वापस वैसे ही विचारों का आना जाना शुरू हो गया है इसमें बहुत गेहरे में बहुत ब्हेकरी चित्प वस्ताव यह हजचन का होना सुभविक है कि जिस चीज को हमने तराटक से पहले जहला और तराटक के बाद जहल रहे हैं वो सेम चीजी है तराटक करते वेश जिस शांति का अभास हो रहा था जिस एकागरता का अभास हो रहा था वो जब छूटती है तराटक के बाद या तराटक ना हो के समय वो उसी अवस्था की कमी है जिस अवस्था में आपका चिर्ट तराटक करमेजी स्किती में पहुंच रहा था अब एक ये करण हुआ चिर्चापन और सिर्दरत का दूसरा जो भी कारण होता है कि जब हम साधना में होते हैं तो हमारे शक्ति उठ रहे होते हैं जब शक् आपको माजसिक रूप से ये अभासत कराता है कि सर्दद हो रहा है और चिर्चडपन सर्दद होना माईग्रेन होना पंदर पंदर दिन या एक्एक हफता किसी को सर्दद हो अगर वह साधक है तो उसका करण इस साधना भी हो सकती है कौन सिंधी पर काम कर रहा है है ध्यान किसी मंतर पे कर रहा है किसकी माधियम से कर रहा है उसको देखा पर जाए है सरदर्द करोध चिर्चड़ापन ये सारे जो अउटजा अथती है उससे उटने वाली जो वास्नाएं जो विकार हैं आपने सिर्फ तोती की ज़िए खनाम लिया इसने कभी कबार काम भी उठेगा करोध भी उठेगा कभी कबार ऐसा भायतपन होगा कि आपको ऐसाबहास होने लगेगा कि You Aren't not be available. तो एक बहर ली आता है बीच में. कमी के बारे इतना ही साख मखी हो जाता है कि जानौर जैसे प्रगटी होने लगती है कि सानव हो जाता है कि भजेगा कि कुई भी स्थी सामने आ जाई मैं। उसका निकलने का मौका मिल रहा होता है और मन हमारा यह सूचता है कि हमारा शाय मन भटक रहा है हम साधना मन नहीं जा रहे हैं अगर ऐसी कोई भी परिस्तिती होती है चाहे क्रोधी या चुछड़पंती बेचैनी हो सिखदर्ध हो फ्रस्ट्रेशन हो या किसी प्रकार के कोई भी भाव उती रहा है या कोई भी अनभव हो रहा है किसी प्रकार के विचार मन भटकाव हो रहा है आप इसको होने दें कि त्राटक में हम जब बाहर जाते हैं किसी बिंदू पर हम एकागर्ट होना चाहते हैं तक मेरे अपने आनपों में यह है कि हम मुम्पत्ति पे जब अगर हम एक सी बिंदू पर meditate देखने के ed tarkas करते हैं हमोने लगते हैं उसमा कुछ द्रश दिखने हैं जब वो द्रश्य दिखने लगते हैं, तो वो द्रश्य वो कहीं बाहर के नहीं है, वो हमारे भीतर के ही द्रश्य हैं, भीतर की ही चीजे हैं, जो बाहर हमें प्रोजेक्ट कर रही हैं, उस लौप है, उस बिंदू पर, और हमको ये आभास होता है, कि उसमें कुछ दिख रहा ह तो दिरे धीरे जब आप त्राटक के अध्यास को और बढ़ाएंगे और जो बाहर का त्राटक छूपने लगेगा तो स्वतार आपको दिखने लगेगा कि वो जो दिर्ष्ट लिख रहे हैं या वो कोई भी अनभव हो रहा है त्राटक के समय या त्राटक ना करते समय भी के ईदार हो ड्याव कैसे त्राटक ंडिम्राण सब नढ़ाव की आफ्ट लेगा कि शभी गजान जन्मय दुड़ा कि उसमें और वहह होगा जो खुलेंगे तो श्बहाव देनलों कर वह द्दागा不क्न को दाटकर करेंगे उससे उठने वाली जो भेदना है, रहे किसी भी रोब न हो सकती है। उसका कुर भी निश्चित रूप नहीं हो, तो किसी भी पंश्चित रूप से किसी भी वरकार से उसकी अपके रहे हमन पर परकट हो से। जब मैं सादकों को देता हूँ वस मंतर के साथ में बताता हूँ कि आप उस दंड को पकड़के अईसे तीन बार उस मंतर का उचारान करके अगर आप अपने तीन बार उस स्थान पर ठोक दिया तो समझ लीजिए बीस पचास पचास सौसो किलोमेटर दूर तक उसके उचारन से और उस ठोक से पढ़ने वाली चोट उस धर्ती के भीतर ही नहीं उपर के भी शक्तियों को सफाय कर देते हैं झाल